Welcome in Dream High Academy. Dream High Academy में आपका स्वागत है। आज का जो टॉपिक है वो है यूरोप से रिलेटेड। इससे पहले हमने चार lectures political and physical divisions of world and India के रिलेटेड अपलोड किया हुआ है, जैसे नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, उसके साथ साथ Africa कॉन्टिनेंट के बारे में भी हमने अपलोड किया है। लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप जाके देख लीजिएगा। उस तरह से हम फ्री PDF नोट्स, जी हाँ, फ्री PDF नोट्स फराहम करते तमाम जो स्टूडेंट्स होते हैं और जिन्होंने ज्वाइन किया है अब तक लगभग 650 प्लस जो है ज्वाइन कर चुके हैं ऑलरेडी Dream High Academy में। हमारी telegram channel है, वहाँ पे हम फ्री PDF नोट्स फराहम करते हैं, तो आप हमारे telegram channel पे भी ज्वाइन कर सकते हो। Join our Telegram channel Dream High Academy for free PDF notes के लिए। उसके साथ साथ हमारा जो फेसबुक पेज है आप उसको भी लाइक कीजिएगा Dream High Academy के नाम पे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं यूरोप से रिलेटेड। पहला जो है यहाँ पे question, Europe is a continent located entirely in the northern hemisphere. जी हाँ, यूरोप जो कॉन्टिनेंट है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लोकेट करता है। तो एंटायरली जो है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, यहाँ पे मैं आपको ग्लोब बना के देता हूँ। जी हाँ, ये आप मान लीजिएगा ग्लोब है और ये वाले जो लाइन है वो इक्वेटर है। ये वाला जो हिस्सा होता है इसे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न कहते हैं, twenty three one by two, और ये वाला जो लाइन है जिसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहते हैं, twenty three one by two. ये वाला जो हिस्सा है इसे साउदर्न पार्ट कहते हैं और ये इक्वेटर के ऊपर वाले हिस्से को नॉर्दर्न हेमिस्फीयर कहते हैं। और ये यूरोप जो है वो इसी हिस्से में ज़्यादातर पाया जाता है, या इसकी जो इंटायरली और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, यहाँ पे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। थोड़ा सा ये जानकारी चाहिए थी आपको इसके related. It is the second smallest continent in the world by area after Australia. जी हाँ, कॉन्टिनेंट जो है ये स्मॉलेस्ट है, यूरोप जो है वो स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट है, लेकिन वर्ल्ड में दूसरे नंबर पे ये स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट है। इससे पहले जो है पहले नंबर पे जो स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट है वो है ऑस्ट्रेलिया। चलिए हम आगे बढ़ लेते हैं। हर कंट्री में हाईएस्ट और लोवेस्ट पॉइंट होता है, लोवेस्ट पीक होता है। तो यहाँ के जो यूरोप की जो लोवेस्ट पॉइंट है वो है पॉइंट कैस्पियन सी और हाईएस्ट पॉइंट जो है वो माउंट एल्ब्रस। जी हाँ, हाईएस्ट पी पॉइंट जो है वो है माउंट एल्ब्रस और लोवेस्ट पॉइंट जो है वो कैस्पियन सी है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट ये जो है wheat is the most important crop of Europe. Remember it's, ये चीज़ आप याद रख लीजिएगा कि अगर आपको ये पूछा जाएगा कि वीट और ये वीट कहाँ पे उगाया जाता है ज़्यादा, तो ये यूरोप में बहुत ज़्यादा फेम, फेमस है। वीट जो है वो यूरोप में फेमस है, most important crop of Europe.
उसके साथ साथ जर्मनी की अगर बात करेंगे, जो कि यूरोप की एक कंट्री है, Ruhr in Germany is the biggest and richest coal field of Europe. एक बार फिर द रुहर इज़ द, जो कि एक जर्मनी में है, the Ruhr in Germany is the biggest and richest coal field of Europe. ये कोल फील्ड है यूरोप की और one of the richest coal fields है ये यूरोप की, जिसे कहा जाता है रोहर। आगे बढ़ लेते हैं। नाउ यहाँ पे थोड़ा सा मैप पे आप नज़र दीजिएगा। मैप में इंपॉर्टेंट दो चीज़ें यहाँ पे, यहाँ पे दो चीज़ें हैं। अगर ब्लैक सी के बारे में आपको पूछा जाएगा, यहाँ पे ये वाला जो हिस्सा है ये ब्लैक सी है। ब्लैक सी जो है वो कनेक्ट करता है किसको, यहाँ पे एशिया को। उसके साथ साथ Africa के साथ कनेक्शन किसके थ्रू होता है, मेडिटेरियन सी के साथ Africa के साथ कनेक्शन होता है। और ये वाला जो है स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, कल हमने पढ़ा था अपने फोर्थ वाले लेक्चर में जो Africa से रिलेटेड था। This one, this one, this one is the Strait of Gibraltar. यहाँ पे लिखा गया है, छोटा सा मैं जूम कर लेता हूँ। ये स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर कहते हैं या रॉक ऑफ जिब्राल्टर कहते हैं। ये स्ट्रेट है, ये कनेक्ट करती है बिटवीन यूरोप टू एशिया के साथ। चलिए हम आगे बढ़ लेते हैं। नाउ फिनलैंड, फिनलैंड जो कि कंट्री है यूरोप की, is one of the, remember this, Finland is known as the land of forests and lakes. अगर कंट्री के बारे में कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा कि फॉरेस्ट्स और लेक्स की कंट्री किसे माना जाता है, कहा जाता है, तो फिनलैंड को कहा जाता है land of forests and lakes. आगे बढ़ लेते हैं। यूके, यूनाइटेड किंगडम, जो कि तीन कंट्री से बनी हुई है, जैसे कि आपका इंग्लैंड है, आपका स्कॉटलैंड है, उसके साथ साथ आपका वेल्स है। तो ये तीन कंट्री से यूनाइटेड किंगडम बनती है। ये जो है one of the industrialized, one of the most industrialized nations of the world, though it lacks raw material. अब यहाँ पे रॉ मटेरियल का मैंने इसलिए यहाँ पे ये शामिल किया है। यहाँ पे मैं आपको इसमें एक चीज़ कहने वाला हूँ, एक बात आपसे शेयर करने वाला हूँ, वो ये है कि यूके, यूनाइटेड किंगडम या ब्रिटेन, ब्रिटिशर्स ने क्या किया, पूरे वर्ल्ड पे कब्जा किया, ख़ास तौर पर नॉर्थ अमेरिका, Africa और एशिया कॉन्टिनेंट पे, क्योंकि इनके पास इंडस्ट्रियलाइजेशन जब शुरुआत हो गई यूरोप में, तो उनके पास, ब्रिटेन के पास रॉ मटेरियल्स नहीं थे। इंडस्ट्रीज़ तो थी लेकिन रॉ मटेरियल्स नहीं थे। तो उन्होंने क्या किया, बाकी मुल्कों से जो है उनके रिसोर्सेस कलेक्ट किया, रिसोर्सेज को उन्होंने कब्ज़ा किया। जैसे कि India में उन्होंने राज किया ढाई सौ साल, और यहाँ से वो रिसोर्सेस ले जाते थे और अपनी इंडस्ट्रीज़ के लिए। तो यहाँ पे एक पॉइंट निकल के सामने आता है कि जो यूके है, one of the industrialized nations in the world, though it lacks raw material, but still raw material ये लेक करता है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं।
Vatican City very very important. आप, आपसे अगर एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि वर्ल्ड में सबसे छोटा मुल्क कौन सा है both in area and population wise, जी हाँ, यहाँ पे आपके सामने ये जो क्वेश्चन है ये आपके सामने आ रहा है। क्वेश्चन यह है, सवाल यह है कि Vatican Vatican City is the smallest country of the world in Europe in terms of population and area. World की सबसे स्मॉलेस्ट सिटी कौन सी है, या हम कह सकते हैं कि कंट्री कौन सी है? Vatican City is the smallest country of the world in Europe in terms of population and area. Now very very important, Russia जो कि वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट कंट्री है इन टर्म्स ऑफ एरिया। यहाँ पे मैंने एरिया लिखा है, याद रख लीजिएगा। वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट कंट्री कौन सी है? वो है रशिया एरिया के हिसाब से। और ये कहाँ पे पाई जाती है? ये यूरोप में पाई जाती है। And remember this point, and highest populated country of Europe, and highest populated country of Europe. Russia is the largest country of the world in terms of area and highest populate, populated country of Europe. जी हाँ, अब हम जो है इसका रिकेप कर लेते हैं जल्दी से एक बार फिर, ताकि आपको जल्दी से इसमें इजी हो जाएगा। Europe is a continent located entirely in northern hemisphere. Europe is the second smallest continent in the world by area after Australia. Highest point is Mount Elbrus. Lowest point is Caspian Sea. What yeah, wheat is the most important crop of Europe. Second one is the Ruhr. Yeah, the Ruhr in Germany is the biggest and richest coal field of Europe. आगे बढ़ लेते हैं। Finland, Finland is known as the land of forests and lakes, जो कि यूरोप में पाया जाता है। United Kingdom is one of the most industrialized nations of the world though it lacks raw material. आप भी दोहराइएगा ताकि आपको ये जी इजी तरह से याद होगा, क्योंकि ये ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं है, बीस मिनट्स का। Vatican City is the smallest country of the world in Europe in terms of population and area. उसके साथ साथ चैनल को आप लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Russia is the largest country of the world जो कि एरिया के हिसाब से and highest populated country of Europe. तो ये था यूरोप के बारे में। अब नेक्स्ट वीडियो जो है हमारा, अब तीन कॉन्टिनेंट्स के बारे में हम पढ़ेंगे, जैसे कि एंटार्क्टिका, ऑस्ट्रेलिया और एशिया। पहले हम कंप्लीट करेंगे कल ऑस्ट्रेलिया और एंटार्क्टिका का, उसके बाद एशिया से रिलेटेड हम बात करेंगे और वहीं से India के बारे में हम पढ़ेंगे। Thank you.